नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं TechnicalExtension और मैं हूं आपका दोस्त Subrata. तो दोस्तों ये है मेरा ब्लॉग TechnicalExtension की, और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मेरा कुछ कंटेंट यहाँ पे अपलोड किया हुआ है और ये हर एक कंटेंट मैं खुद से लिखा हूँ, कुछ कुछ और बहुत सारे चीज़ हम लोग AI content writing use करके बनाए हैं। तो दोस्तों ये AI content writing होता क्या है, पहले ये समझना आपको ज़रूरी होता है। तो दोस्तों AI content writing मतलब हो जाता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाला कंटेंट राइटिंग, यानी आप सिर्फ वहाँ पे सब्जेक्ट देंगे या मैटर देंगे। मान लीजिए आप डोमेन नेम के ऊपर कुछ बनाना चाहते हैं तो सिर्फ डोमेन नेम डालने से वहाँ पे कंटेंट अपने आप तैयार होकर आपके सामने आते हैं। लेकिन दोस्तों वो कंटेंट सही कंटेंट होता है कि नहीं, और वही कंटेंट डायरेक्ट अगर आप अपना ब्लॉग पे अपलोड करेंगे तो उससे आपको गूगल एडसेंस में कोई दिक्कत आएगी कि नहीं आगे जाके, इसके ऊपर पूरा डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि मैं आपको बताया हूं कि ये मेरा ब्लॉग है और यहाँ पे जितना भी कंटेंट है कुछ मैंने खुद लिखा हूँ और कुछ AI content writing से किया हूँ। अभी बात आता है कि AI content writing क्या फ्री है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा AI content writing जो है ये एकदम फ्री नहीं है, ये सब्सक्रिप्शन बेस्ड है। लेकिन मैं आज आपके लिए लाया हूँ एक प्लेटफॉर्म जहाँ पे आपको फ्री में मिलेगा AI content writing और आप बहुत आसानी से इसे कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये जो वेबसाइट है हाइपर राइट वाला, यहाँ पे टोटली फ्री आपको मिलेगा AI content writing. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आप खुद से कंटेंट राइटिंग कर सकते हैं और ये AI content writing आपके सामने तैयार करके कंटेंट भेजेगा, जो आपको थोड़ा सा एडिट करना पड़ेगा, ट्रिक्स अप्लाई करना पड़ेगा, उसके बाद जाके आप अपना ब्लॉग में इसे डाल सकते हैं। तो दोस्तों इसे सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे गेट स्टार्टेड बटन पे क्लिक करना पड़ेगा और यहाँ पे देखिए एक पॉपअप आएगा जहाँ पे लॉगिन बताया जा रहा है, लॉगिन करने के लिए बताया जा रहा है और एक साइन अप बटन है। तो यहाँ पे साइन अप पे सबसे पहले आपको साइन अप करना पड़ेगा, यानी रजिस्टर करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको ईमेल आईडी, यहाँ पे आपको कोई भी पासवर्ड और ये I clarify that I am 18 years of age, इसे क्लिक करना पड़ेगा और यहाँ पे आपको साइन अप करना पड़ेगा। उसके बाद जैसे ही आप लॉगिन करते हैं दोस्तों तो आपके सामने ये इंटरफेस ओपन होता है। तो दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हैं आप हाइपर राइट का जो इंटरफेस ओपन हुआ है, ये इंटरफेस बहुत साफ सुथरा है। ऊपर में आप देख पा रहे हैं बोल्ड है, इटैलिक है, अंडरलाइन है और ये पैराग्राफ स्पेसिंग है और यहाँ पे अंडू है और यहाँ पे how creative should the writing भी यहाँ पे नॉर्मल, क्रिएटिव, कंजर्वेटिव यहाँ पे आप चूज कर सकते हैं। अगर आप क्रिएटिव राइटिंग लिखना चाहते हैं तो यहाँ पे क्रिएटिव को सिलेक्ट रखें, अगर आप कंजर्वेटिव कंटेंट राइटिंग चाहते हैं तो कंजर्वेटिव सिलेक्शन रखें। तो यहाँ पे हम नॉर्मल रखते हैं। इसके बाद ये जो सेक्शन है दोस्तों, यहाँ पे दो ऑप्शन आता है, एक ऑटो राइट, एक होता है टेम्पलेट बेटा वर्जन में जो अभी अवेलेबल है, लेकिन हमको अभी चाहिए ऑटो राइट। ओके, तो यहाँ पे देखिए ऑटो राइट ऑप्शन पे जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ लिखने के लिए वो बोल रहे हैं। चलिए मैं कोई एक टॉपिक टाइप कर देता हूँ, ठीक है। मान लीजिए मेरा टॉपिक है डोमेन नेम, तो यहाँ पे मैं डाल रहा हूँ What is a domain name, okay. तो इसके बाद आपको सिर्फ ये ऑटो राइट बटन पे क्लिक करना होगा। ये थोड़ा टाइम लेता है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आपका कंटेंट बना रहे हैं। ये देखिए यहाँ पे आ गया आपका कंटेंट। ये देखिए, a domain name is a unique name that identifies an internet resource such as a website. यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आपको मिलेगा। ये या तो ये आप ले सकते हैं, या तो ये कंटेंट ले सकते हैं, या तो ये कंटेंट ले सकते हैं। यहाँ पे इतना सारा आपको ऑप्शन मिलता है, आपको कोई भी एक कंटेंट आप यहाँ से ले सकते हैं। चलिए जो बड़ा कंटेंट जो पहले आया था उसे ही हम यहाँ पे प्लस करते हैं, ठीक है। अब दूसरा कंटेंट के लिए मैं यहाँ पे तैयार करके रखा हूँ मेरा पॉइंट, ओके। ये पॉइंट होना ज़रूरी है दोस्तों। इसके बाद देखिए मैं यहाँ पे डालूंगा how do I buy a domain name, यानी कैसे डोमेन नेम को खरीदना चाहिए। तो इसके बाद मैं इसे डाला, ओके। यहाँ पे स्पेस नहीं आना चाहिए दोस्तों, तो बैक स्पेस हम डाल दिए और यहाँ पे ऑटो राइट ऑप्शन पे क्लिक किया। और यहाँ पे देखिए ये जो ब्लिंक कर रहे हैं इसे हम एंटर किए तो ये नीचे आ गया। इसके बाद देखिए यहाँ पे आ गया how do I buy a domain name. सबसे पहले तो मैं ये डाल रहा हूँ, मेरा हेडिंग हो गया। उसके बाद कंटेंट जो है आपको पसंद आता है वही कंटेंट आप ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं ये चूज़ करता हूँ, ये आ गया, ठीक है। इसके बाद थर्ड मेरा जो पॉइंट है, what is the difference between a domain name and website, okay. दोस्तों ये मैं इसीलिए कर रहा हूँ कि ताकि आप लोगों का ब्लॉग लिखने के टाइम पे पॉइंट वाइज अगर ब्लॉग लिखते हैं तो वो देखने में भी अच्छा लगता है और जो लोग रीडर होंगे यानी आपका वेबसाइट में विजिट करके ये कंटेंट को पढ़ेंगे उन लोगों को भी अच्छा लगता है पढ़ने के लिए और वो लोग टाइम स्पेंड करते हैं आपका कंटेंट के ऊपर। तो इसलिए पॉइंट वाइज आपको लिखना ब्लॉग में ज़रूरी होता है। तो चलिए इसके बाद मैं ये पॉइंट डाल देता हूँ यहाँ पे, what is the difference between a domain name and and website, और यहाँ पे भी मैं इसे पेस्ट करता हूँ और एंटर। इसके बाद वही प्रोसेस ऑटो राइट, देखिए तो कंटेंट आपका यहाँ पे आ गया। A domain name is a unique identifier for a website यहाँ पे आ गया। आ, अब ये देखिए, a website is a set of related web pages, okay. तो ये होता है आपका डिफरेंस, ठीक है। यहाँ पे देखिए, a domain name is a unique identifier for a website, a website is a collection of web pages. तो मेरे को ये सही लग रहा है क्योंकि यहाँ पे दोनों चीज़ ही डिस्कस किया गया है, ठीक है। यहाँ पे आपको खुद से कुछ बनाना पड़ेगा। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे मैं एक पैराग्राफ डाल रहा हूँ, ठीक है, ये एक पैराग्राफ हो गया। इसके बाद मैं यहाँ पे और एक पैराग्राफ डाल रहा हूँ, ठीक है। तीन पैराग्राफ बनने के बाद यहाँ पे भी आप एक पैराग्राफ डाल दीजिए और यहाँ पे भी आप एक पैराग्राफ डाल दीजिए। तो ये हो गया आपका कंटेंट रेडी। इसे मैं बोल्ड करता हूँ और इसे भी मैं बोल्ड करता हूँ। चलिए तो देखिए एक प्रोफेशनल कंटेंट आपका यहाँ पे रेडी हो गया। आपको कोई भी प्रोफेशनल content writer हायर करने का दरकार नहीं है, आपका कंटेंट यहाँ पे बन चुका है। अभी आप लोग पूछेंगे कि ये जो ai content writing है, ai content writing से ये जो कंटेंट बना है ये गूगल अप्रूव करेगा कि नहीं करेगा। तो दोस्तों यहाँ पे बात आता है ai content writing मतलब होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से कंटेंट राइटिंग। ये कंटेंट राइटिंग आपको अगर ब्लॉग में डालना है और उसे गूगल एडसेंस के लिए अप्रूवल में भेजना है तो यहाँ पे कुछ कुछ चेंजेस करना पड़ेगा। इसके लिए मैं एक तरीका दिखा दिया हूँ कि यहाँ पे पॉइंट वाइज आप आगे बढ़िए और पैराग्राफ के हिसाब से कंटेंट को सजाए। तो सबसे पहले मैं जो करता हूँ, यहाँ पे कॉपी करता हूँ दोस्तों, इसे कॉपी कर लिया और इसके बाद वर्ड काउंट करते सबसे पहले कितना वर्ड का मेरा टेक्स्ट हुआ है। तो देखिए 260 वर्ड, और थोड़ा होने से अच्छा होता, 300 वर्ड होने से बहुत अच्छा रहता, लेकिन मैं ये आपको सिर्फ दिखा रहा हूँ। आप लोग 300 400 वर्ड की कंटेंट बना सकते हैं आराम से, जो मैं तरीका दिखाया हूँ। अब दोस्तों बात आता है कि ये कंटेंट वैलिड है कि नहीं, यानी प्लेगरिज्म चेक करना पड़ेगा। तो यहाँ पे ग्रामरली जो रिनाउंड ब्रांड है आज के ज़माने में ऑनलाइन में, तो इसमें जो प्लेगरिज्म चेकर है, यहाँ पे मैं कंटेंट पेस्ट करता हूँ दोस्तों। ये देखिए कंटेंट पेस्ट हो गया और यहाँ पे मैं स्कैन फॉर प्लेगरिज्म क्लिक करता हूँ। तो देखिए ये स्कैन कर रहा है। ये दोस्तों देखिए यहाँ पे आ गया सिग्निफिकेंट प्लेगरिज्म फाउंड, ग्रामर एक प्रॉब्लम है, स्पेलिंग में एक प्रॉब्लम है, पंक्चुएशन ठीक है, कंसिस्टेंस ठीक है, रीडेबिलिटी ठीक है, वर्ड चॉइस एक गलती है, एडिशनल राइटिंग इशू पांच गलती है, ठीक है। अब दोस्तों देखिए यहाँ पे जो सिग्निफिकेंट प्लेगरिज्म फाउंड बोल के आया है, यहाँ पे बोला जा रहा है ensure your work is fresh and original by checking it against 16 billion web pages. तो दोस्तों यहाँ पे अगर ये एरर आया है, इसका मतलब आपको कंटेंट में थोड़ा बहुत चेंजेस करना पड़ेगा। कैसे आप चेंजेस करोगे? तो दोस्तों ये जो कंटेंट आया है, ये कंटेंट को आप कॉपी कर लीजिए। इसके बाद आप नोटपैड में आइए, इसे पेस्ट कीजिए। पेस्ट करने के बाद आपको यहाँ पे चेंज करना पड़ेगा। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, a domain name is a unique name that identifies an internet resource such as website. A domain name is composed of two or more parts, the most common of which are the top level domain name TLD, which is a part of the domain name. बहुत सारी चीज़ यहाँ पे आ गया है। तो यहाँ पे आप क्या डाल सकते हैं? यहाँ पे आप डाल सकते हैं कि डोमेन कौन सा कौन सा डोमेन अवेलेबल है। दोस्तों डोमेन का जो Extension होता है, जैसे कि डॉट कॉम, डॉट इन, ये सब भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं, ठीक है। तो जैसे कि मैं यहाँ पे डाल दे रहा हूँ दोस्तों, देखिए यहाँ पे पैराग्राफ लेता हूँ और यहाँ पे मैं खुद से लिखने का कोशिश करता हूँ। Domain names are different extensions like dot in for India, okay, dot com for commerce, okay. इसके बाद आप डाल सकते हैं dot A U for Australia, okay, Okay, dot net for network. इसी तरह आप लोग एडिशनल कंटेंट डालते हुए इस कंटेंट को यूनिक आप बना सकते हैं। तो दोस्तों ये एक हैबिट करना पड़ेगा आपको, अगर आपको लिखना नहीं आता है तो थोड़ा आपको हैबिट करना पड़ेगा, या तो आप गूगल में सर्च करके देखिए इसके ऊपर क्या-क्या कंटेंट अवेलेबल है, उसे सिंपल सा आप आसानी से इसे ट्रांसलेट कर लीजिए। तो दोस्तों जैसे कि देखिए अगर ये मेरे पास कंटेंट है, ठीक है दोस्तों, ये अगर मेरे पास कंटेंट है, इस वेबसाइट इस कंटेंट को अगर आप कन्वर्ट करना चाहते हैं, आप अगर मान लीजिए हिंदी में ब्लॉग लिखते हैं तो देखिए मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ और ये तुरंत हिंदी में कन्वर्ट हो गया। तो दोस्तों ये जो कन्वर्ट हुआ हिंदी है, इस हिंदी को भी आप अपने भाषा में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों देखिए मैं चलिए ये हिंदी को कॉपी कर लेता हूँ, मैं वो भी करके मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। चलिए इसके नीचे मैं हिंदी पेस्ट करता हूँ, ठीक है। अब ये हिंदी को हमने अब इसे चेंज कर लिए, स्वैप कर लिए, यहाँ पे हिंदी आ गया और यहाँ पे हिंदी टू इंग्लिश कन्वर्ट होगा, ठीक है। देखिए तो वही चीज़ आ गया। तो दोस्तों इसी तरह आप लोग हिंदी में पहले टाइप कर लीजिए, अगर आपको समझने में दिक्कत हो रहा है तो आप पढ़ लीजिए, पढ़ के समझ लीजिए और उस, उसे अपने भाषा में पहले टाइप कर लीजिए। हिंदी में टाइप करने के बाद आप आसानी से उसको गूगल ट्रांसलेटर से इंग्लिश में कन्वर्ट कर लीजिए। तो अगर आप हिंदी वेबसाइट बना रहे हैं, हिंदी में ब्लॉग वेबसाइट बना रहे हैं, तो वो तो आप लिख ही सकते हैं। अगर आप इंग्लिश में आप बना रहे हैं तो आप उसके लिए गूगल ट्रांसलेटर का यूज़ कर सकते हैं और गूगल ट्रांसलेटर 100% आपको ट्रांसलेट करके देगा। तो दोस्तों इसी तरीके से आप लोग uniquearticle ब्लॉग के लिए लिख सकते हैं। अगर आपका कोई वेबसाइट है, वेबसाइट के लिए भी आप लिख सकते हैं और आसानी से आप इसे गूगल एडसेंस के लिए अप्लाई कर देंगे तो वो अप्रूव होने का चांस 100% रहेगा। आशा करते हैं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आने से जल्दी से वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए अपने दोस्त लोगों के साथ। अगर आप मेरा चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मेरा हर एक नया वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नया वीडियो के साथ। तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।